Hello guys, welcome to my vlog. So आज हम बनाने वाले हैं एकदम crispy tasty soya nuggets, जिसको खाते ही हमें नॉनवेज की याद दिला देगा, बट वो नॉनवेज नहीं वेज है। तो फटाक से इसको बना लेते हैं हम। तो सबसे पहले हमने 100 ग्राम soya chunks लिए हैं। इसको हमने गर्म पानी में भिगो के रखना है। इसको तब तक भिगो के रखना है जब तक कि वो सॉफ्ट ना हो जाए। 10 मिनट में वो हो जाएगा, अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। अच्छे से सॉफ्ट होने के बाद हमें इसको ड्रेन करना है। ड्रेन कर लेंगे हम इसको और इसमें से पूरा पानी निकाल लेंगे। soya chunks में एक बूंद भी पानी नहीं चाहिए। तो फिर हमें इसको निचोड़ के लेना है। जितना भी एक्सेस वाटर होगा, जितना भी पानी होगा, हम इसको अच्छे से निचोड़ लेंगे। और निचोड़ लेने के बाद हम इसको मिक्सी में से ग्राइंड कर लेंगे। तो इसको हमने ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा बारीक, हमें मीडियम साइज़ में इसको ग्राइंड कर लेना है। और ग्राइंड होने के बाद हमें इसमें तीन मीडियम साइज़ पोटैटोज़ डालने हैं। स्मैश करके डालिए या फिर ग्रेट करके डालिए, हमने स्मैश करके डाले हैं। अब इसमें हमने जीरा पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, दो तीन हरी मिर्च बारीक चॉप करके डाली है हमने। फिर हमने इसको अदरक कूट के डाली है, हमने इसमें लहसुन डाला है, हमने इसमें हल्दी पाउडर डाली है, गरम मसाला डालना है इसमें। और इसमें एक स्पेशल इंग्रेडिएंट है जो है मैगी मैजिक मसाला, वो डालना है। इससे बहुत बढ़िया स्वाद आता है, तो इसे स्किप मत करिए। ये डालने के बाद इसमें हमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। और नमक डालने के बाद हम इसमें डालेंगे दो टेबलस्पून cornflour और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हमें इसका एक डो तैयार करना है। अच्छे से आटा गूंद लेना है इसका। और आटा गूंदने के बाद हम इसके अच्छे अच्छे छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे। इसको हम नगेट शेप में देंगे। बॉल्स बनाकर फ्लैट कर लेना है, वो नगेट शेप बन जाता है। या फिर आपको जैसे चाहिए आप वैसे शेप्स बना सकते हो। तो फिर हमने इसको नगेट शेप में बनाया है। अब हम चार पाँच टेबलस्पून cornflour लेंगे और उसमें हम थोड़ा सा एक चुटकी भर नमक डालेंगे स्वादानुसार इसमें, तो चुटकी भर हो जाता है। और फिर इसमें पानी डाल के इसका हम घोल बना लेंगे। ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा, इसको थोड़ा मीडियम साइज़ का घोल बना लेंगे हम। अब हमने लिए है क्रंची टेस्ट के लिए हमने लिया है सेवैया। आप एक तो मक्का मक्का भी ले सकते हैं, कॉर्न्स जिसे हम बोलते हैं, या फिर ब्रेड क्रम्स, आप दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। मेरे पास दोनों भी नहीं थे तो फिर मैंने सेवैया लिए हैं। अच्छे से मैंने इसको बारीक कर लिया है। अब हमने जो हमने nuggets बनाए थे वो सबसे पहले cornflour में हमने भिगो लिए जो घोल बनाया था। फिर सेवैया में से हमने अच्छे से इसको सेवैया लगा लिए हैं और हमने रेडी कर लिए हैं। अब इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है।
एंड देन रेडी हो जाएंगे हमारे soya nuggets. ये इतने tasty रहते हैं ना, बहुत ज़्यादा। फुल हमें नॉनवेज ही खा रहे हैं हमें ऐसा लगेगा। देखिए कितना बढ़िया बनाया है, एकदम गोल्डन ब्राउन तक फ्राई किया है हमने। और देखिए एकदम tasty और crispy हमारे soya nuggets अब रेडी है। खा के ज़रूर बताना कैसे लगे।